Hey everyone, welcome and welcome back to my channel. My name is Nilofer and you're watching me on neelofer s reviewtube. तो फ्रेंड, जैसे आपने थंबनेल देख ही लिया होगा, तो आज हम बात करने वाले हैं एक whitening क्रीम की जो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और जिसके लिए आपको बहुत सारे मीन्स पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे। ये आप घर में बना सकते हो और बहुत ही इफ़ेक्टिव है। जैसे बाहर से आप whitening क्रीम्स लेते हो उससे भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है, बट आपको रेगुलर रहना पड़ता है। तो देखिए, ये है वो क्रीम जो मैंने DIY से बनाई है और आपको पता चल गया होगा कि ये एक राइस से मैंने बनाई है, rice cream बनाई है। और इसको आप फेस मास्क की तरह भी यूज़ कर सकते हो। इस तरह से इसको अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो। मैं सेवन डेज़ से मीन्स मैंने चैलेंज लिया था सेवन डेज़ का, और सेवन डेज़ मैंने इसको अप्लाई किया। तो आप मेरी स्किन देख सकते हो अभी भी कि काफ़ी प्लम्प है और बहुत ही ग्लोइंग है। और whitening तो आप देख ही सकते हो कि स्किन पे काफ़ी अच्छा सा एक वाइट ग्लो आ गया है। तो आज का हमारा टॉपिक यही है और आज मैं आपको सिखाऊंगी कि इस क्रीम को कैसे बना सकते हैं और कैसे स्टोर कर सकते हैं। आप इस क्रीम को बना के स्टोर भी कर सकते हो और आप इसको ओवरनाइट रख सकते हो अपने फेस पे। बट मैंने एज आ फेस पैक इसको अप्लाई किया है और इसको टेन मिनट्स ही अप्लाई करके इसको निकाल दिया है। तो इसको लगाना भी बहुत इजी है और आप देख सकते हो लगाते ही एक इंस्टेंट ग्लो सा आ गया है फेस पे। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते, स्टार्ट करते हैं वीडियो को और इसको कैसे बनाना है मैं आपको वो बता देती हूँ। इस whitening क्रीम को बनाने के लिए आपको जैसे आप बॉईल करते हो राइस को, और बॉईल काफ़ी लोग बनाते हैं कि माड़ निकाल के, तो एग्जैक्टली हमें माड़ चाहिए लेकिन बहुत ही थिक फॉर्म में चाहिए। तो इसलिए देखिए मैंने इसको थोड़े से राइस लिए हैं, इसको बॉइलिंग के लिए रख दिया है। मैं अभी स्टोर करने के लिए नहीं बना रही हूँ, सिर्फ मैं अपने यूज़ के लिए बना रही हूँ। तो देखिए आफ्टर जब ये अच्छे से हो पक जाएंगे तो इस तरह से आपको इसमें ये माड़ निकलेगा। मैंने काफ़ी थिक फॉर्म में बोला है तो आपको काफ़ी थिक फॉर्म में इसको एज एन क्रीम के फॉर्म में बनाना है। मीन्स अच्छे से उबालने हैं, पानी कम रखना है, तो ये इस फॉर्म में आसानी से आ जाएगा। तो इस तरह से ये क्रीम के फॉर्म में आ जाएगा। इसको हमें एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। आप इसको स्टेन कर सकते हो या ऐसे ही निकाल सकते हो। तो मैंने इसको स्टेन करके निकाल लिया है अच्छे से। तो मीन्स जो राइस के सार, सारे बेनिफिट्स हैं वो इस वाटर में आ चुके हैं। फ्रेंड्स, हमें इसको स्टेन करके अलग ले लेना है इस तरह से बाउल में। और ये देखिए बिल्कुल क्रीम की फॉर्म में आ चुका है और आप इसको फ्रिज में रख के स्टोर भी कर सकते हो। और इसमें अभी हम क्या-क्या चीज़ें और ऐड कर सकते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। It depends on your skin type कि आपकी स्किन कैसी है, आप उसमें उस क्वांटिटी में चीज़ें। फ्रेंड्स, अभी हम इसमें और चीज़ें ऐड करते हैं। मेरे पास एलोवेरा जेल था, आपके पास अगर नेचुरल हो तो आप वो ले सकते हो। तो मैंने इसमें हाफ टेबल स्पून ये एलोवेरा जेल मिलाया है। एलोवेरा जेल भी हमारी स्किन की जो भी मीन्स रैशेज़ वगैरह होती हैं या चेहरे पे कुछ भी मीन्स पिंपल्स वगैरह होते हैं तो उनको दूर करता है और एक फ्रेशनेस भी देता है। तो मैंने इसमें वो ऐड किया है। ये मीन्स आप चाहो तो ऐड करो, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हो। जिनकी स्किन सुपर ड्राई है वो इसको ना ऐड करें एलोवेरा जेल को। मेरी स्किन ऑयली है तो मैंने इसको ऐड किया है और इसमें मैंने हाफ स्पून एलो सॉरी गुलाब जल भी ऐड किया है, मीन्स रोज़ वाटर। तो आप इसमें रोज़ वाटर ऐड कर लो, अच्छा रहेगा, थोड़ी सी थिकनेस भी इसकी ठीक हो जाएगी और एक बहुत ही अच्छे से लिक्विड फॉर्म में ये आ जाएगा। आफ्टर दैट देखिए अब इसका जो मीन्स थिकनेस है थोड़ी सी लूज़ भी एक बहुत ही अच्छे से क्रीमी फॉर्म में आ चुका है। जैसे बाज़ार की क्रीम्स होती हैं, मॉइस्चराइज़र होते हैं, सेम वैसे ही हो गया है। आप इसको बना के स्टोर कर सकते हो सेवन डेज़ के लिए और आप इसको एज एन फेस मास्क भी लगा सकते हो। तो मैं अभी इसको फेस मास्क की तरह ही लगाने वाली हूँ, तो आपको दिखाती हूँ कैसे लगा सकते हैं इसको। तो अभी देख सकते हो मेरे फेस पे मैं इसको सेवन डेज से अप्लाई कर रहा हूँ, तो मेरे फेस पे आप देख सकते हो कितना ग्लो है और कितनी प्लम सी स्किन हो रही है, सॉफ्ट सी। टाइटनिंग अपनी जगह है बट उसके साथ सॉफ्टनेस भी आ चुकी है। मीन्स विंटर्स में ऐसा नहीं लग रहा है कि बहुत ड्राई हो रही है स्किन और बहुत ही अच्छी हो जाती है स्किन इसको लगाने के बाद। तो चलिए हम लोग भी इसको लगाना स्टार्ट करते हैं अभी। देखिए ये मैंने ले लिया है और इसको मैं इस तरह से अपने फेस पे अप्लाई करने वाली हूँ। तो ये बहुत ही अच्छी whitening क्रीम है जो आप DIY है, आप घर पे बना के इसको स्टोर कर सकते हो, लगा सकते हो और आपका बहुत मीन्स बहुत ही कम पैसों में ये बन जाती है। मीन्स आपके घर पे ही राइस मिल जाते हैं, एलोवेरा जेल भी आपको ईज़िली अवेलेबल होता है और गुलाब जल भी। तो आप इनको ऐड करके बहुत ही नेचुरल सी क्रीम बना सकते हो और नेचुरली अपनी स्किन को अच्छा कर सकते हो। तो देखिए मैं इसको इस तरह से एक फेस मास्क की तरह अप्लाई कर रही हूँ, फेस पैक की तरह, और इसको मैं टेन मिनट्स रखूँगी क्योंकि ये थोड़ा सा ड्राई हो जाता है। अगर आपको क्रीम की तरह तरह लगाना है तो आप इतनी क्वांटिटी में नहीं लगाओगे, आप थोड़ी सी क्वांटिटी लोगे और अपने फेस पे लगा लोगे और इसको आप ओवरनाइट लगा के रख सकते हो। बट मैं इसको भी निकाल दूँगी क्योंकि मैंने इसको फेस मास्क की तरह लगाया है, फेस पैक की तरह, तो इसको थोड़ी देर में मैं भी निकाल दूँगी। इसको टेन मिनट्स तक रखूँगी और देन मैं इसको वॉश आउट कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं लगाने के बाद ही आपको अच्छा सा एक ग्लो नज़र आने लगा होगा, स्किन थोड़ी सी स्मूथ सी नज़र आ रही है। तो आप भी ये चैलेंज ले सकते हो सेवन डे का और देख सकते हो कि आफ्टर दैट आपकी स्किन कितनी अच्छी हो जाती है। देखिए ये अब थोड़ा थोड़ा सूख गया है तो मैं इसको इसको हाथों से देख ले रही हूँ और इस पर एक परत और अप्लाई कर ले रही हूँ और थोड़ी देर बाद मैं इसको वॉश कर दूँगी। टेन मिनट्स तक लगा के रखना है। हल्की सी मसाज की एंड देन फिर मैं इसको ड्राई होने के लिए छोड़ दूँगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मैंने फेस को वॉश कर लिया है अच्छे से और एक सॉफ्ट टॉल से मैं इसको पैड ड्राई कर ले रही हूँ। तो आप देख सकते हो ये स्किन पे आपको ग्लो दिखाई दे रहा होगा, कोई भी कैमरा ट्रिक नहीं है। और मैं अपने फ़ोन से ही शूट करती हूँ तो कोई आपको जो भी चीज़ें दिखती हैं वो नेचुरल दिखती हैं, तो आप देख सकते हो।
सूखने के बाद स्किन देखिए कितना अच्छा फील कर रही है। मुझे मीन्स छूने से ही बहुत सॉफ्टनेस लग रही है और आपको पास से दिखाती हूँ, ये देख सकते हैं कितनी whitening आ गई है, ग्लो भी है स्किन में और बहुत ही नेचुरली ढंग से और बहुत ही कम पैसों में हमने इसको बना लिया है और इसका इफ़ेक्ट बहुत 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 अच्छा आया है। तो आप भी ट्राई करो घर पे और इसको सेवन डे और फिफ्टीन डेज़ का चैलेंज लेके इसको डेली लगाओ और फिर आप देखो आपकी स्किन इस विंटर्स में भी कितनी प्यारी लगेगी। आप देख सकते हो मेरी स्किन कितनी अच्छी सी और सॉफ्ट सॉफ्ट नज़र आ रही है और विदाउट मेकअप कुछ भी नहीं किया है मैंने और कितना अच्छा सा ग्लो है और कितनी प्यारी सी लग रही है। तो इसी तरह मेरे DIY और मेरी रेमेडीज़ और मेरे रिव्यू के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करिए वीडियो को और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और बस शेयर करिए फ्रेंड्स एंड फैमिली में। Thank you.